हर्याना में बीजेपी ने बंपर जीत हासिल कर हैट्रिक लगाई जिसके चलते अब नायव सैनीस प्रदेश की बागडूर एक बार संभालते वे नजर आएंगे हर्याना सरकार ने TGT अध्यापको के लिए पत्र जारी किया है जिसमें लिखा है कि विश्यांग के तमामले में आपको लिखा जाता है कि जिन विभेन विश्यों के नाव नियोक्त TGT अध्यापको को निदेशाले द्वारा नियोक्ती पत्र जारी किया जा चुके हैं परंतु आदर्श आचार सहिंता लागू होने के कारण और अन्य किसी कारण वश कारिग्रहन नहीं कर पाएं ऐसे सभी नौ चैनित अध्यापको को तुरंत प्रभाव से नियमानुसार कारिग्रहन करवाना सुनश्यत करें इसके अत्रिक्त आपको नर्देश दिये जाते हैं कि विभिन विशो के सभी नौ नौ नियोक्त अध्यापको की कारिग्रहन रिपोर्ट एक सबता के अंदर निदेशाले में भीजना सुनश्यत करें बदादी की चुनाव से पहले सीम नाइब सैनी ने हर्याण की जनता से वादा किया था कि वो चुनाव की बाद सीम बद की शबत से पहले 25,000 नौक्रियों को पूरा करने का काम करेंगे जिस पर खरा उतरते हुए उन्होंने इसके शिरुवात टीजी टी अध्यापकों को पदभार ग्रेहन के आर्डर जारी कर अपने वादी को पूरा करने के शिरुवात कर दी है गौरतलवे के हर्याना में बीजेपी जीत हासिल करते ही अपने पूरे एक्शन मोड में है एक तरफ जहां सीयम नाइब ने नौकरियों पर अपना वर्क शुरू कर दिया है वहीं अब सीयम नाइब ने अपने विधायकों को किसानों के फसल खरीद की सवस्या को दूर करने के लिए मंडी में उतार दिया है ऐसे में सीयम नाइब दौरे लिए जो आ रहे हैं इन फैसलों पर आपकी अपनी राय क्या है हमें कमेंट करके जरूर बताएं